अस्सलाम वालेकुम। मेरी कहानी सुनने वाले लिसनर्स एंड रीडर्स, आप सब कैसे हैं? मैं अल्लाह ताला के यहाँ पर उम्मीद हूँ कि आप लोग अपनी फैमिलीज़ के साथ दुनिया के जिस कोने में जहाँ कहीं भी आबाद होंगे, आप लोग खुश होंगे, शाद होंगे, आबाद होंगे। आप ना सिर्फ अपना बल्कि अपनी फैमिलीज़ का भरपूर ख्याल रख रहे होंगे। इस वक्त आप novel creation के प्लेटफॉर्म पर सुन रहे हैं Jannat Kay pattey, Namra Ahmad का लिखा हुआ एक खूबसूरत नावल। आइए शुरू करते हैं। तुमसे ये जहान ने कहा है? वो अचंभे से पूछ रहा था। जिसने भी कहा हो, तुम मेरे सवाल का जवाब दो रोहेल। वो चंद लम्हे खामोश रहा, जैसे शीशे पंच में हो। तुम जहान से क्यों नहीं पूछ लेती? वो सब कुछ बता चुका है, मगर तुमसे इसलिए पूछ रही हूँ ताकि ये जान सकूँ कि मेरा भाई मुझसे कितना झूठ बोल सकता है। तल्ख लहजे में कहकर उसने रोहेल के चेहरे को देखा। वहाँ वाज़ेह तिलमिलाहट तर आई थी। जज्बाती जज्बाती ब्लैकमेलिंग काम कर गई थी।
बात झूठ बोलने की नहीं है, और मुझे पता है उसने तुम्हें कुछ नहीं बताया। वो बताएगा भी नहीं, क्योंकि उसने मुझे भी मना कर रखा था। फिर भी मैं तुम्हें बता ही देता हूँ।
फिर वो ज़रा तवक्कुफ़ से बोला,
वो एक रात के लिए बहुत अचानक मेरे पास आया था। उसके बाएं कंधे पर गोली लगी थी और उसे बर वक्त तिब्बी इमदाद चाहिए थी, मगर वो हस्पताल नहीं जाना चाहता था। सो उसके कहने पे मैंने अपनी एक डॉक्टर फ्रेंड को बुलाया, जो तब अपनी रेजिडेंस कर रही थी। उसने मेरे अपार्टमेंट में जहाँ जहान को ट्रीट किया और बैंडेज वगैरह किया। फिर जहान ने मुझे बस इतना बताया कि उसके पीछे कोई और है और वो किसी से भागता फिर रहा है। उसके पास तुर्की के टिकट के लिए पैसे भी नहीं थे। सो उसके पैसे मांगने पे मैंने अब्बा से कहकर रातों रात पैसे अरेंज किए थे। वो सुबह होते ही वापस तुर्की चला गया। फिर हफ्ते बाद ही उसने मुझे पैसे वापस भिजवा दिए। बस यही बात थी।
वो हक दक सुने जा रही थी। अब्बा को पता है इस बात का?
नहीं, और तुम भी मत बताना। वो पहले ही जहान से मुतनफ़िर रहते हैं। ये बात बताई तो।
वो तो बस जहान की लापरवाही की वजह से उससे खींचे खींचे थे, मगर अब ऐसा नहीं है।
नहीं, वो किसी और बात पे उससे बरगुज़िश्ता थे। अब मत पूछना कि वो क्या बात थी। मैं अभी जल्दी में हूँ, बाद में बता दूंगा। मगर इतना यकीन रखो कि वो जिस ज़ख्मी हालत में मेरे पास आया था, मुझे वो उसी दिन से अच्छा लगने लगा था। और मैं ये वसूक़ से कह सकता हूँ कि वो सच बोल रहा था जब उसने उस रात मुझे कहा था कि Rohail, I am not the bad guy, बल्कि जो मेरे पीछे हैं वो बुरे हैं।
और दूसरी बात, उसने इसरार करना चाहा, मगर रोहेल उसे कोई मौका दिए बगैर मेज़ से अपनी चीज़ें समेटने लगा। उसे बाहर जाना था और वो जल्दी में था। हया ने बेदिली से लॉग आउट किया। उसका दिल एकदम बहुत बोझिल हो गया था। उसके घर वाले उसको छोटा समझकर उससे इतनी बातें छुपाते क्यों थे आखिर? आयशे ने लेटते हुए बहारे पे कंबल बराबर किया, फिर एक नज़र उसे देखा जो बहारे के उस तरफ लेटी छत को तके जा रही थी। वो तीनों यूं सोती के बहारे दरमियान में होती। आयशे? उसने आयशे की निगाहों का इर्तिकाज़ महसूस किया था, या शायद वो इसे पुकारने का इरादा पहले से रखती थी। कहो। आयशे पहलू के बल लेटी नरमी से बहारे के घुंघराले बालों को सहला रही थी।
मेरी सीप से मोती क्यों नहीं निकलते? मैं इतना झूठ तो नहीं बोलती। वो छत को तकती कहने लगी, तुम बहारे के फ़लसफ़े को जहन से निकाल दो। ये तो रिस्क होता है, कभी निकल आता है तो कभी नहीं। चंद लम्हे कमरे की तारीकी में डूब गए, जिसमें सबस नाइट बल्ब की मध्यम रोशनी फैली थी। बहारे की बंद आँखों से सांस लेने की आवाज़ होले होले उभरती रही थी। आयशे, उसने इसी तरह छत को तकते हुए फिर से पुकारा, क्या मुझे दुनिया ने धोखे में डाल रखा है? तुम्हें क्या लगता है? पता नहीं, मुझे लगता है जैसे मैं बहुत दूर निकल आती हूँ, इतनी दूर कि मैं इन बातों से खुद को रिलेट नहीं कर पाती, जो तुम्हारी ज़िंदगी का हिस्सा है। हया, दूर हमेशा हम जाते हैं, अल्लाह दूर नहीं जाता। वो निगाहों का जाविया मोड़कर आयशे को सवालिया अंदाज में देखने लगी। अगर तुम्हें लगता है कि दूरियाँ बहुत बढ़ गई हैं तो इन्हें ख़त्म करने की कोशिश में पहल भी तुम्हें करनी होगी। कैसे? वो बेइख्तियार बोल उठी। तुम क्या करना चाहती हो? मेरा बाजू मुझसे रोज़ ये सवाल करता है कि मैं कौन हूँ। मैं चाहती हूँ कि मेरे पास इसके सवाल का कोई अच्छा जवाब हो। मैं ज़िंदगी में कुछ अच्छा करना चाहती हूँ। इसलिए ताकि तुम्हारी सीप से मोती निकल आए। नहीं, वो ज़रा हिफ़्फ़त ज़दा हुई, बल्कि इसलिए ताकि मुझे उस आग में कभी ना जलना पड़े जिससे मुझे बहुत डर लगता है। फिर इस फासले को समेटने की कोशिश करो। कैसे? हया, ये जो हमारा अल्लाह से फासला आ जाता है ना, ये सीधी सड़क की तरह नहीं होता, ये पहाड़ की तरह होता है। इसको भाग कर तय करने की कोशिश करोगी तो जल्दी थक जाओगी, जस्त लगाओगी तो दरमियान में गिर जाओगी, उड़ने की कोशिश करोगी तो हवा साथ नहीं देगी। आयशे सांस लेने को लहजा भर के लिए रुकी। ये फासला बेबी स्टेप से अबूर किया जाता है, छोटे छोटे कदम उठाकर चोटी पे पहुंचा जाता है। कभी भी दरमियान में पलट कर नीचे उतरना चाहोगी तो पुरानी ज़िंदगी की कशिश सकल खींच लेगी और कदम उतरते चले जाएंगे और ऊपर चढ़ना इतनी ही दुश्वार होगा, मगर हर ऊपर चढ़ते कदम पे बुलंदी मिलेगी। सो भागना मत, जस्त लगाने की कोशिश भी ना करना, बस छोटे छोटे अच्छे काम करना और छोटे छोटे गुनाह छोड़ देना। आयशे गुल का चेहरा मध्यम सब्ज़ रोशनी में धमक रहा था। वो इतना नरम बोलती थी कि लगता जैसे गुलाब की पंखुड़ियाँ ऊपर से गिर रही हों, जैसे शहद की नदी बह रही हो, जैसे शाम की बारिश के मुलायम कतरे टपक रहे हों। तो मैं क्या करूं? तुम अपनी कोई महबूब शय अल्लाह के तला के लिए कुर्बान कर दो। इसकी बात पर हया ने लम्हे भर के लिए सोचा, उसके पास ऐसी कौन सी शय थी? सुबानजी के ड्रूम में मेरे पास एक डायमंड रिंग पड़ी है, वो बहुत कीमती है। कीमती चीज़ नहीं, महबूब चीज़ कुर्बान करो। ज़रूरी नहीं है कि तुम्हारी महबूब चीज़ कीमती भी हो। वो मुस्कुरा कर बोली, और मैं बताऊं कि तुम्हारी महबूब तरीन शय क्या है?
क्या? तुम्हारी अना, तुम उसे कुर्बान कर दो। मगर किस लिए? वो ज़रा हैरत से बोली। अपने चचा की किसी बेटी के लिए। तुम्हारे कोई चचा और इनकी बेटियां हैं? हया ने धीरे से इस बात में सर हिलाया। तुम उनके लिए वो करो जो तुम कभी नहीं करती। सबसे मुश्किल कुर्बानी देना चचा के बच्चों के लिए होता है, क्योंकि सबसे ज़्यादा मुकाबला उनसे रहता है और सबसे ज़्यादा नाकदरे भी वही होते हैं। मैं उनके लिए क्या करूं? मैं उनसे कभी ज़्यादती नहीं करती, बस मैं उनके तंज़ के जवाब में ज़ुबान पे आए तंज़ को रोक नहीं पाती। हया, ये छोटे छोटे तंज़ और ताने होते हैं ना, इनसे बचा करो। मक्का में चंद बड़े बड़े सरदार थे जो यूं ही छोटे छोटे तंज़ कर जाते थे। फिर क्या हुआ? वो बदर से पहले छोटी छोटी तकलीफ़ों से मर गए। कोई खराश से मरा तो कोई छोटे से फोड़े। तुम अपनी कज़न के लिए अपनी अना की ज़रब को भूल जाओ। मैं कोशिश करूँगी। वैसे आयशे, वो ज़रा सा मुस्कुराई, तुम बहुत प्यारी हो। जवाबन आयशे धीरे से हंसती, तुम भी बहुत प्यारी हो हया। और मैं भी बहुत प्यारी हूँ, बहारे ने बंद आंखों से कहा तो वो दोनों चौंक कर उसे देखने लगी। गंदी बच्ची, तुम जाग रही थी, चलो सो जाओ, सुबह काम पर भी जाना है। आयशे ने बहारे को मसनूई खफगी से डांटते हाथ बढ़ाकर टेबल लैंप ऑफ किया। सब्ज़ रोशनी गायब हो गई, कमरा तारीकी में डूब गया। सुबह सवेरे किचन से बातों की आवाज़ें आ रही थी। वो खुले बाल उंगलियों से समेट कर जोड़े में लपेटती चौखट तक आई। आयशे कुर्सी पे बैठी थी और अपने आगे खड़ी बहारे के बाल बना रही थी। आज घर के काम थे, सो जंगल नहीं जाना था, तो बहारे बाहर जो देसी गली में बच्चों के साथ खेलने जा रही थी। अब वो बहारे गली में अकेली जाएगी तो अच्छी लड़की बनकर जाएगी, ठीक है ना? आयशे नरमी से ताईद चाहती उसकी चोटी गूंद रही थी। ठीक, बहारे ने इस बात में सर हिलाया। और अच्छी लड़कियां जब बाजार से गुजरती हैं तो नज़रें झुकाकर गुजरती हैं, ऐसे अगर ठोकर लग जाए तो। आयशे ने धीरे से मुस्कुराते हुए चोटी के आखिरी बाल एक दूसरे में गूंदे। जो लड़की अल्लाह की बात मानती है उसे अल्लाह ठोकर लगने नहीं देता, और जो नहीं मानती उसे लगने देता है। उसने पोनी बांधकर निचले बालों को ब्रश किया, फिर शानों से थाम कर बहारे का रुख अपनी जानिब किया। और अच्छी लड़कियां जब बाहर निकलती हैं तो कैसे चलती हैं? बहारे की पेशानी के बाल नरमी से संवारते उसने रोज़ का दोहराया जाने वाला सबक फिर से पूछा। वो इन दो लड़कियों की तरह चलती हैं जो कुएं पे मूसा अलैहिस्सलाम के पास आई थीं। और वो दो लड़कियां कैसे चल रही थीं? उसने बहारे की बुरी घुंघरियाली लट कान के पीछे अड़सी, हया के साथ। और उमर बिन खताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने क्या कहा था? हया वाली लड़कियां कैसी होती हैं? वो हर जगह नहीं चली जाती, हर बात नहीं कर लेती, हर किसी से नहीं मिल लेती। बहारे ने उंगलियों पे तीनों नकात जल्दी जल्दी दोहराए, जैसे उसे भागने की जल्दी हो। और याद रखना कि जब तुम में हया ना रहे तो फिर जो जी चाहे करना। बज़ाहिर नरमी से कहते आयशे की आंखों में वो तंबिया उभरी जो बहारे को सीधा रखती थी। बहारे ने असबात में सर हिलाया और आगे बढ़कर बारी बारी आयशे के दोनों रुखसार चूमे।
आयशे गुल, बहारे गुल तुमसे बहुत प्यार करती है। वो भागकर दरवाजे में आई तो हया उससे मिलने के लिए झुकी। उसने इसी तरह हया के दोनों गाल चूमे। हया सुलेमान, बहारे गुल तुमसे बहुत प्यार करती है, कहकर वो बाहर भाग गई। तुम बहुत मेहनत करती हो इसकी जहन साजी के लिए। वो आगे चली आई। वो जब तक बेदार होती थी, वो दोनों बहनें हलीमा आंची के घर से कुरान पाक पढ़कर आ चुकी होती थी। करनी पड़ती है। छोटी लड़कियाँ तो नरम टहनी की तरह होती हैं, जहाँ मोड़ो मुड़ जाएँगी। अगर वक्त गुजरने के साथ टहनी रंग बदल ले, सूख भी जाए, तो भी इसका रुख वही रहता है। मगर जो बड़ी लड़कियाँ होती हैं ना, वो कांच की तरह होती हैं। उसे मोड़ो तो मुड़ना नहीं है, ज़बरदस्ती करो तो टूट जाता है। कांच को तराशना पड़ता है और जब तक इसकी करछियाँ इसकी किरचियाँ नहीं टूटती और अपने हाथ ज़ख्मी नहीं होते, वो मर्ज़ी के मुताबिक नहीं ढलता। सही कह रही हो। उसने इस बात में सर हिलाया। अच्छा फ़ोन किधर है? मेरा क्रेडिट ख़त्म है, पाकिस्तान फ़ोन करना था। ओह सॉरी, ये पड़ा है। अब्दुल रहमान का फ़ोन आया था तो मैंने इधर ही रख दिया। और ये तुम्हारी चाय? उसने कार्डलेस फ़ोन और हया का नाश्ते का वाहिद जुज़ चाहे उसके सामने रखी। क्या कह रहा था वो? बेइख्तियार ही वो पूछ उठी। हालाँकि उसे पाशा में कोई दिलचस्पी ना थी। बस कुछ पेपर्स का पूछ रहा था। उसके कमरे में रखे थे। बहारे तो खुश हुई होगी उससे बात करके। नाश्ते के बर्तन समेटती आयशे के हाथ ज़रा सुस्त पड़े। एक आज़ुर्दगी उसके चेहरे पर बिखर गई। तुम बहारे को मत बताना। मैंने भी उसे नहीं बताया। वो इससे बात करने के लिए फ़ोन नहीं करता, अपने काम के लिए करता है बस। वो उदासी से सर झटक कर काम करने लगी। हया खामोशी से फ़ोन और चाय का कप लिए बाहर आ गई। घास पे शबनम के कतरों की चादर चढ़ी थी। बाहर के फूल हर सू खुशबू बखेरे हुए थे। वो घास पे बैठकर चाय के घूंट भरती ताया फुरकान का नंबर डायल करने लगी। फ़ोन इरम नहीं उठाया। दुआ सलाम और रस्मी से हाल अहवाल के बाद वो बहुत चुपते हुए लहजे में बोली, तुम्हें आज कैसे ख्याल आ गया फ़ोन करने का? आम दिनों में हया को इस फिक्रे से ज़्यादा तब किसी शय से नहीं चढ़ती थी। इंसान जब किसी को फ़ोन करे, चाहे साल बाद ही सही, तो वो अगले का ख्याल करके ही फ़ोन करता है। इसमें किसी गिले से बात का आगाज़ करना मुखातिब को ये कहने के बराबर है कि आइंदा ये ख्याल करने की ज़रूरत भी नहीं है। मगर उसने अब ज़िंदगी में इतनी तकलीफ़ सह ली थी कि उसे महसूस नहीं हुआ, या फिर वो खुद ही नज़रअंदाज कर गई। ठीक कह रही हो, मैं भी बस मसरूफियत के बाइस कर ही नहीं पाती। तुम सुनाओ कैसी हो? और हाँ, मंगनी मुबारक हो। बहुत शुक्रिया। इरम का लहजा खासा रोखा था। चंद छोटी छोटी नरम सी बातें करके और इरम की छोटी छोटी तुंद बातों को नज़रअंदाज करके उसने फ़ोन रखा तो उसका दिल पहले से बहुत हल्का था।
उस रोज़ शाम में आयशे और बहारे जब अपने जानने वालों में किसी की फौतगी पे गई थी तो हया ने घर ठहरना या मुनासिब समझा, मगर अब तन्हाई काट खाने को दौड़ रही थी। वो सारा दिन इकट्ठी होती थी, फिर रात को होटल ग्रैंड के गार्ड्स गेट पे और वो गार्ड्स जदेसी के सिरे पे आकर पहरा देते थे तो एक तहफ़्फ़ुज़ का एहसास घेरे रहता था। अलबत्ता अब वो बहुत तन्हाई महसूस कर रही थी। पहले तो वो ऊपर स्टडी में आ गई, जहाँ उसकी तस्वीर दीवारों पे आवेज़ा थी। उसे यूँ अपनी तस्वीर इधर देखकर हमेशा बहुत कोफ्त होती थी। वो मेट्रो स्टेशन की सीढ़ियों के दहाने पे ज़रा सी लड़खड़ाई थी। टूटी सुर्ख जूती पाँव से लटक रही थी। वो अपने सुनहरी सिक्कों वाले फ्रॉक में पाशा की सियाह कार से निकल रही थी। और भी तुर्की और पाकिस्तान की बहुत सी तस्वीर पाशा के बंदे हर पल उसका ताक़ुब करते थे। इसे यकीन था। वो बेदिली से बाहर आ गई। इसको ब्लैकमेल करने के लिए उसने बहुत सा सामान इकट्ठा कर रखा था, मगर कोई कमज़ोरी तो पाशा की भी होगी। कुछ सोचकर उसने गर्दन उठाकर ऊपर देखा। गोल चक्कर खाता लकड़ी का जीना तीसरी मंजिल तक जाता था। वहाँ पाशा का कमरा था। बहारे बात बेबात ज़िक्र करती। राहदारी का आखिरी कमरा वो उधर गई तो नहीं थी, मगर जाने में हर्ज भी ना था। उसे इस घर के बारे में जितना पता होता अच्छा था। वो नंगे पाँव जीने चढ़ती ऊपर आई। चाबियों का गुच्छा उसने आयशे के दराज से निकाल लिया था। आखिरी कमरे का दरवाज़ा बंद था। उसने एक एक करके चाबियाँ लगाना शुरू की। चौथी चाबी पे लॉक खुल गया। उसने धीरे से दरवाज़ा धकेला। वो बहुत शाहाना तर्ज का बेडरूम था। ऊँची छत, झिलमिलाता फानूस, दीवार घिर खिड़की के हल्के सुरमई मखमली पर्दे, कालीन भी सुरमई। सारा कमरा गहरे नीले और सुरमई शेड्स में आरास्ता किया गया था। कमरे में परफ्यूम की खुशबू फैली थी। खुशबू परफ्यूम के बेहद कीमती होने की चुगली खा रही थी। उसने ड्रेसिंग टेबल पर रखी नाजुक शीशियों को देखा। एक से एक महँगा परफ्यूम उधर रखा था। वो इधर उधर टहलती हर शय का जायजा लेते हुए अलमारियों की तरफ़ आई। एक एक करके उसने पाँचों पट खोलने की कोशिश की। पहले चार लॉक्ड थे, आखिरी खुला था। उसने पट खोला तो अंदर बहुत से कीमती नफीस थ्री पीस सूट हैंगर्स में लटके थे। निचले खाने में एक ब्रीफ केस रखा था। उसने एहतियात से ब्रीफ केस उठाया और बेड पे आ बैठी। ब्रीफ केस लॉक्ड नहीं था। हया ने उसे खोला। अंदर चंद फाइल्स रखी थी और ऊपर एक नोट पैड पे स्याह रोशनाई से तुर्की में कुछ नाम फहरिस्त की सूरत में लिखे थे। वो फहरिस्त उठाकर पढ़ने लगी। तब ही ब्रीफ केस में से बीप की आवाज़ आने लगी। वो चौंकी। अंदर कुछ बज रहा था। उसने घबरा कर जल्दी से कागज़ अंदर डाला तो अंगूठे पे एक हरफ की स्याह रोशनाई लग गई। बहुत तेज़ी से ब्रीफ केस को वापस रखकर बिस्तर की चादर की शिकन दुरुस्त करती वो बाहर निकल आई। कमरा लॉक करके जब वो जीने उतर रही थी तो लाउंज का फ़ोन बज रहा था। वो तकरीबन भागती हुई नीचे आई और फ़ोन उठाया। हेलो।
जवाबन लम्हे भर की खामोशी छाई रही। फिर एयर पीस में अब्दुल रहमान पाशा की आवाज़ गूंजी,
आयशा किधर है?
वो दोनों किसी के घर गई हैं। वो ज़रा संभल कर बोली, आप क्यों पूछ रहे हैं? चंद लम्हे के लिए वो खामोश रहा, फिर बोला तो उसकी आवाज़ बेहद सर्द थी।
आइंदा अगर आप मेरे कमरे में गई या मेरे ब्रीफ केस को खोलने की कोशिश की तो अपने पैरों पे घर नहीं जा सकेंगी, समझी?
बहुत ज़ब्त से बोला था। हया के कदमों तले से ज़मीन सिरक गई। उसने घबरा कर रिसीवर क्रेडल पे डाल दिया। फिर अंगूठे पे लगे स्याही के धब्बे को कपड़े से रगड़ कर गोया सबूत मिटाने की कोशिश की। अब्दुल रहमान को कैसे इल्म हुआ? उनका दिमाग कुछ भी समझने से कासिर था। अलबत्ता उसके अंदर कोई उसे कह रहा था कि अब उसे यहाँ से चले जाना चाहिए, लेकिन कसर बबू कदा और इन दो बहनों की कशिश, वो अजीब मखमसे में पड़ गई। ये अदा चाय के खेत हैं। अगले रोज़ आयशा ने उसे अपनी एक अजीज़ा कुबरा खानम का लहलहाता हुआ खेत दिखाते हुए बताया था। अदा चाय क्या होती है? उसने पौधे के तुर्की का नाम का मतलब पूछा। अदा यानी जजीरा और चाय यानी टी। ओ अच्छा, हम भी टी को चाय ही कहते हैं। वो धीरे से हंस पड़ी। कुबरा खानम एक मुअम्मर खातून थी। उनकी फसल तैयार थी मगर उनके पास कोई हेल्पर नहीं था जो इनके साथ फसल चुनता। सो आयशा के कहने पे हया ने लकड़ियाँ काटने की बजाय कुबरा खानम के साथ अदा चाय के पत्ते चुनने शुरू कर दिए। चमकते सूरज और ठंडी हवा के इम्तजाज में काम करना मुशक्क़त तलब था, मगर वो इस फितरत के करीब माहौल में खुश थी। कुबरा खानम से वो छोटी छोटी बातें पूछती रही थी और जो बातें वो अब्दुल रहमान पाशा के बारे में कर जाती, वो इन्हें जहन में महफूज करती जाती। उसे होटल ग्रैंड के मामलात में दिलचस्पी होने लगी थी। वो अब तन्हा कहीं आती जाती नहीं थी, वरना कई दफ़ा इसका जी होटल ग्रैंड का चक्कर लगाने को चाहा था। वापस जाने का इरादा उसने फ़िलहाल मलतवी कर दिया था। उसकी छठी हिस कहती थी कि बबू कदा में कुछ है, कुछ ऐसा जो उसे अगर मालूम हो गया तो उसके पास एक कीमती हथियार आ जाएगा जो मुस्तकबिल में उसके काम आ सकता है। उस शाम वो तीनों साहिल किनारे चटाई पे बैठी थी। आयशे को आज दो सीप मिले थे, सो वो इन्हें खोल रही थी। हया अब बड़े सीप नहीं चुनती थी, बल्कि बादाम के साइज़ की सीपों की खाली खोल रेत से उठा लेती और अब उनके ही ढेर को लिए वो एक माला में पिरो रही थी। साथ ही बहारे अपने पजल बॉक्स के स्लाइड्स को ऊपर नीचे कर रही थी। हया, मैं इसे कभी नहीं खोल पाऊंगी। उसका लहजा मायूस कुन था। हया ने नन्हे खोल को सुई में परोते सर उठाकर उसका उदास चेहरा देखा, फिर गर्दन आगे झुकाकर उस पर लिखी नज़म को पढ़ा। ये बहुत आसान है बहारे, ठहरो मैं तुम्हें एक हिंट देती हूँ। उसने दोबारा से वो नज़म पढ़ी, फिर समझ कर बोली, ये एक सफ़ेद छोटी सी आंख है जो चांदी के संदूक में बंद होती है और वह संदूक नमकीन गहराई में रखा होता है। बहारे, वो कौन सी गहराई है जो नमकीन होती है? बहारे जो उदास नज़रों से पजल बॉक्स को देख रही थी, एकदम चौंकी। मरमरा।
समंदर, नमकीन पानी। आयशे ने मुस्कुराकर इनको देखते हुए छुरा अपने सीप के एक तरफ़ रखा। हाँ तो बहारे, वो क्या चीज़ है जो पानी के अंदर एक संदूक में रेत के ज़र्रे से बनती है? हया। हया? वो मिट्टी के ज़र्रे से बनता है। और और इसका संदूक जब कत्ल किया जाता तो छुरा घूम कर कत्ल। वो जोश से बेरब्त जुमले बोलती आयशे के हाथों को देख रही थी, जो एक चांदी से चमकते सीप में छुरा चला रही थी। सीप का खोल चटखा आयशे ने किताब की तरह से इसे खोला। अंदर दम तोड़ने जानवर पर एक समीत मोती जगमगा रहा था। मोती, पर्ल, पूरे पाँच हरूफ। बहारे खुशी से चलाई और फिर जल्दी जल्दी डब्बे के कोट बार की स्लाइड ऊपर नीचे करने लगी। वो अब इस पे पर्ल लिख रही थी। हया और आयशे बेइख्तियार अपना काम छोड़कर आगे होकर इसे देखने लगी। जैसे ही बहार बहार आखिरी हरफ एल सामने लाई, क्लिक की आवाज़ के साथ बॉक्स के साइड से दरवाज़ा खुल गया, बाहर को खुला। हया की तवक्को के बरक्स वो बॉक्स ऊपरी ढक्कन के बजाय साइड की दराज से खुलता था। दराज में स्याह मखमली कपड़ा बिछा था और इस पे एक नाजुक सा नेकलेस रखा था। दरअसल नेकलेस प्लेटियम की जंजीर थी, जिस पर हर दो कड़ियाँ छोड़कर नन्हे नन्हे हीरे लटक रहे थे। जंजीर के बिल्कुल वस्त में हीरे की बजाय तीन कड़ियाँ लटक रही थीं, जिनके आखिरी सिरे पर एक सफ़ेद मोती पिरोया हुआ था। वो तीनों मबहूत सी इसी बेशकीमत नेकलेस को देख रही थी। बहारी, ये तो वही मोती है जो तुम्हारी सीप से निकला था, जो तुमने अब्दुल रहमान को दे दिया था। आयशा शशदर सी इस मोती को देखते हुए बोली। हाँ, ये तो वही है। अब्दुल रहमान ने वो मुझे गिफ्ट कर दिया और वो मुझे भी इतने खूबसूरत अंदाज में। हया बस इतना ही कह सकी। उसे इस तोहफे और इस तोहफे को देने के अंदाज ने बहुत मुतासिर किया था। बहारे ने अपनी नन्ही सी उंगलियों से नेकलेस उठाया और गर्दन से लगाया। फिर चेहरा उठाकर इन दोनों को देखा। ये कैसा लग रहा है? इसका चेहरा खुशी से दमक रहा था। बहुत प्यारा। अब्दुल रहमान ने मुझे कितना प्यारा गिफ्ट दिया है। अल्लाह अल्लाह, मुझे यकीन ही नहीं आ रहा। वो अपने परस से आईना निकाल कर अब हर ज़ाविये से उसको अपनी गर्दन से लगा लगा कर देख रही थी। तुम अब्दुल रहमान को ज़रूर thank you करना। अल्लाह अल्लाह। बहारे की खुशी बयान से बाहर थी। हया, मैं तुमसे भी खूबसूरत लग रही हूँ, है ना? हाँ, तुम मुझसे भी ज़्यादा खूबसूरत लग रही हो। वो मुस्कुराकर उसे तसल्ली देती सीप के खोल उठाने लगी। अभी इसे पूरी माला बनानी थी। हया, तुम मेरी तस्वीर खींचो। मैं इसे सर पर क्राउन की तरह पहनती हूँ क्योंकि मैं प्रिंसेस हूँ। वो नेकलेस अपने सर पर ताज की तरह पहने उठकर साहिल पे जा खड़ी हुई। उसने वो गिफ्ट दो ढाई माह बाद खोला था। सो आज उसका दिन था।
ध्यान से बहारे, हवा तेज है। समंदर की तरफ पुश्त किए खड़ी बहारे ने आयशे की बात नहीं सुनी थी। हया ने मोबाइल निकाल कर कैमरा ऑन किया, फिर मोबाइल चेहरे के सामने लाकर बहारे को फोकस किया। प्रिंसेस, अब तुम जरा मुस्कुराओ। बहारे बड़े मासूम अंदाज में मुस्कुरा दी। उसे बेइख्तियार बबू कदा के बाजार में सड़क के वस्त में खड़ी बहारे याद आ गई, जिसके गिर्द सियाहों का जमघट्टा लगा था। रेड कारपेट शो फिर से शुरू हो गया था। उसी लम्हे हवा का एक तेज झोंका आया और साथ पानी भी। इससे पहले कि उनमें से किसी की समझ में कुछ आता, बहारे के सर से नेकलेस उड़ता हुआ पानी में जा गिरा। वो बौखला कर पलटी और फिर इसकी चीखें हर सू बुलंद हुई। हया तेजी से उठी, गोद में रखी लड़ी गिर गई। सीपों के खोल बिखर गए। वो भागकर पानी में आई। बहारे चीखती हुई पानी में हाथ मारती अपना नेकलेस तलाश कर रही थी। जो लहर उसका नेकलेस छीन कर ले गई थी, वो वापस जा रही थी। हया नंगे पाए भागती हुई लहर के पीछे गई, मगर पानी जीत गया। लहर पलट गई, हार पानी में गुम हो गया। बहारे जोर जोर से रोते हुए चीख रही थी, मेरा नेकलेस, हया, मेरा नेकलेस। आयशे पीछे से इसे बाजुओं में लिए पकड़ने की कोशिश कर रही थी, मगर वो किसी बेआब मछली की तरह तड़पते हुए खुद को छुड़ा रही थी। हया, आगे मत जाओ, पानी गहरा है, वो गुम जाएगा। आयशे उसे आवाज़ें दे रही थी, मगर वो सब कुछ बुलाए बबू कदा की शहजादी का ताज ढूंढ रही थी। साहिल की गीली गीली रेत, पानी, समंदर, वो पानी में हाथ मारती पूरी भीग चुकी थी, मगर नेकलेस कहीं नहीं था। उसने थक कर अपने अकब में देखा, जहां आयशे बामुश्किल आंसू रोके तड़पती बिलखती बहारे को पकड़े खड़ी थी। आयशे, मेरा नेकलेस, आयशे, मुझे नेकलेस वापस ला दो। वो फूट फूट कर रोती आयशे के बाजू खुद से हटाने की सही कर रही थी। नेकलेस वहां कहीं भी नहीं था। उसे नमकीन गहराई वापस अपने अंदर ले गई थी। बहारे की ज़िंदगी का पहला और वाहिद मोती उससे खो गया था। बहारे, मैंने बहुत ढूंढा, मगर देखो जो अल्लाह की मर्ज़ी। वो वापस आई और बहारे के हाथ थाम कर कहा। बहारे कुछ नहीं सुन रही थी। वो गर्दन इधर उधर मारती चली जा रही थी। मुझे नेकलेस वापस ला दो, कोई मुझे नेकलेस वापस ला दे। वो अंग्रेज़ी और फिर तुर्क में एक ही बात दोहराती बिलक बिलक कर रो रही थी। हया के गले में आंसुओं का फंदा पड़ गया। उसे लगा वो खुद भी अभी रो देगी। वो बमुश्किल लब भींच कर जब्त किए हुई थी। पाकर खो देने का दुख वो पहचानती थी। जब उसका जिंजर ब्रेड हाउस टूटा था, जब इस्तकलाल स्ट्रीट की उस शॉप में डीजे सर पकड़ कर गिर गई थी। पाकर खो देने से बड़ा कर्ब कोई नहीं होता। उस शाम वो दोनों बमुश्किल बहारे को संभालती घर वापस लाई थी और अब लिविंग रूम में बड़े सोफे पर बैठी थी। यूं के बहारे दरमियान में थी और इसे हया ने अपने साथ लगाया हुआ था। शाम ढल चुकी थी और खिड़कियों के पार अंधेरा उतर आया था। आतिशदान में मसनूई लकड़ियां भड़क रही थीं। बहारे इसी तरह रोई जा रही थी। उसके पास आंसुओं का मरमरा था जो ख़त्म नहीं हो सकता था। बहारे, मैं तुम्हें और नेकलेस ला दूंगी। वो इसे अपने साथ लगाए बहलाने की कोशिश कर रही थी।
मगर वो ऐसा नहीं होगा। वो नफ़ी में सर हिलाती रोई जा रही थी। बिल्कुल इस जैसा ला दूंगी, प्रॉमिस। मगर वो अब्दुल रहमान का गिफ्ट नहीं होगा। अब्दुल रहमान तुम्हें खुद वैसा ही नेकलेस गिफ्ट करेगा, मैं उसे कहूँगी। मगर उसमें मेरा मोती नहीं होगा आयशे। मम्मी। वो रोते रोते कभी अपनी माँ को याद करती तो कभी आयशे को पुकारती। आयशे सर घुटनों पर रखे मखमूम सी बैठी थी। तुम्हारा जब दोबारा मोती निकलेगा तो मैं इसे नेकलेस में परो दूंगी। मगर बहारे इसकी कोई बात नहीं मान रही थी। उसके लिए इस नेकलेस का कुछ भी मुतबादल नहीं हो सकता था। हर शय का मुतबादल नहीं हुआ करता। बहारे, अब बस करो। जब वो सर पचक पचक कर मज़ीद बुलंद आवाज़ में रोने लगी तो आयशे ने बरमी से डांटा। वो कब से तुम्हें मना रही है और तुम हो कि ये बदतमीज़ी किए जा रही हो। जवाबन बहारे ने गुस्से और पानी से भरी आंखों से आयशे को देखा। तुम मीन हो आयशे, तुम्हें अच्छा नहीं लगता कि अब्दुल रहमान मुझे गिफ्ट दे। हाँ? आयशे हक्का बक्का रह गई। मैं मैं ऐसी ही हूँ। तुम्हें पता है तुम क्या कह रही हो? हाँ, तुम मीन हो। वो आगे बढ़कर अपनी छोटी छोटी मुट्ठियों से आयशे के घुटने पर मुक्के मारने लगी। हया ने पीछे से इसे बाजुओं में लेते हुए हटाया। मैंने क्या क्या किया है? आयशे रुहानसी हो गई। तुम तुम लड़ रही थी अब्दुल रहमान से, इसीलिए वो इंडिया चला गया है, क्योंकि तुम उससे लड़ रही थी। तुमने उसे थप्पड़ भी मारा था और तुमने उससे कहा था कि वो बहारे गुल से बेतकल्लुफ़ ना हुआ करे। वो तुम्हारी वजह से यहाँ से गया है। मैंने खुद देखा था सुराख से। आयशे का चेहरा एकदम सुर्ख पड़ गया। उसकी आंखों में जैसे बहुत से ज़ख्म उभरे। सुनो बहारे, वो आगे बढ़ी और एकदम बे बेहद जारहाना अंदाज से बहारे के कंधे को दबोच कर इसका चेहरा सामने किया। अब्दुल रहमान हमारा नहीं है और वो जल्द या बदेर हमें छोड़कर चला जाएगा। तुम गंदी हो, तुम झूठ बोलती हो। मैं झूठ नहीं बोलती हूँ, मैं कभी झूठ नहीं बोलती। अब मेरी बात गौर से सुनो। उसने गुस्से से बहारे को झटका दिया। अब्दुल रहमान मर गया हमारे लिए। एक झटके से उसने बहारे के कंधे छोड़े और तेज़ी से सीढ़ियाँ फलांगती ऊपर चली गई। बहारे के आंसू एकदम से रुक गए। वो बिल्कुल साकत और जामिद हो चुकी थी। लब आपस में पैविस्त किए वो गोया सांस रोके बैठी थी। बहारे, उसने तासुब से उसे पुकारा। वो एकदम उठी और भागती हुई कमरे में चली गई। हया ने गर्दन मोड़ कर देखा। उनके मुश्तरका बेडरूम का दरवाज़ा खुला था और बहारे बेड पर चत लेटी बेड पर चित लेटी नजर आ रही थी। <clears throat> उसे छेड़ना मुनासिब नहीं समझा, सो वो आयशे की तलाश में सीढ़ियाँ चढ़ने लगी।
आयशे छत पर थी। वो टेरेस की रेलिंग से टेक लगाए बैठी थी। उसके पीछे खुला स्याह आसमान था और नीचे जदेसी के ऊंचे पोल्स की मध्यम बत्तियां।
अंधेरे में भी वो इसके स्याह स्कार्फ में दमकते चेहरे पर लुढ़कते आंसू देख सकती थी। उसे बेइख्तियार जीजे याद आई, जब वो नाराज़ होकर स्टडी में चली गई थी। आयशे, वो दुखी दिल से कहती उसके साथ आ बैठी और हौले से उसका हाथ थामा। आयशे ने हाथ नहीं छुड़ाया। वो बस अपने घुटनों को देखती बेआवाज़ रोई गई। आयशे, यूं मत रो, वो बच्ची है, उसने यूं ही कह दी वो बात। मुझे पता है तुम किसी से नहीं लड़ सकती। बहारे ठीक कह रही थी, मैं वाकई अब्दुल रहमान से लड़ी थी, मगर सिर्फ उस वक्त जब मैं बहुत परेशान थी। लेकिन वो मेरी वजह से वापस नहीं गया। वो हमारी वजह से कुछ नहीं करता। वो सब कुछ अपनी मर्ज़ी से करता है। लेकिन मैं क्या करती, मुझसे आने की तकलीफ़ नहीं देखी जाती। क्या हुआ आने को? आयशा ने भीगी निगाहें उठाकर उसे देखा। क्या तुम्हें अब्दुल रहमान ने बताया है कि उसका एक भाई भी है? नहीं। वो बुरी तरह चौंकी। मैं और बहारे अपने वालदैन के साथ अनातोलिया के एक गांव में रहते थे। एक साल पहले हमारे वालदैन का एक एक्सीडेंट में इंतकाल हो गया, तो हमारी सबसे करीबी अजीज़ वो यानी हमारी दादी आने हमें इधर ले आई। ये घर आने का अपना नहीं था, ये घर आने के वालिद की मलकियत था। बाद में नस्ल दर नस्ल चलता मेरे बाप और फिर मुझ तक आया। आने के दोनों बेटों ने उससे अपना हिस्सा नहीं लिया, सो आने ने कानूनी कार्रवाई के बाद उसे मेरे नाम कर दिया। जब हम यहाँ आए थे तब यहाँ सिर्फ आने और अब्दुल रहमान रहते थे, मगर मुझे याद था कि आने का एक और बेटा भी था। तब आने ने बहुत दुख से बताया कि उनका दूसरा बेटा हमारे आने से चंद माह कबल घर छोड़कर चला गया था। क्यों, कैसे? अब्दुल रहमान लाइल्म था। मगर आज से तीन माह कबल मुझे किसी ने बताया कि वो अब्दुल रहमान के ऑफिस में जाते देखा गया है और ये कि वहाँ से किसी झगड़े की आवाज़ आ रही थी। तब मैं अब्दुल रहमान से बहुत लड़ी थी। वो जानता था कि उसका भाई किधर है, मगर उसने हम सब से झूठ बोला। आने को तो अभी तक नहीं मालूम कि अब्दुल रहमान उसके बारे में जानता है। मगर उसका भाई कहाँ गया? यही तो मैंने अब्दुल रहमान से पूछा था, मगर वो किसी बात का ठीक जवाब दे दे तब ना। वो कहता है उसने अपने भाई को नहीं निकाला, वो खुद सब कुछ छोड़कर गया है। पहले तो इन दोनों की बहुत दोस्ती थी। अब्दुल रहमान पानी की तरह उस पर पैसा बहाया करता था। फिर एकदम से वो क्यों सब कुछ छोड़कर चला गया है, ये मेरी समझ से बाहर है। आने इसको बहुत याद करती है। मेरी समझ में नहीं आता कि मैं कैसे उनके लिए कुछ करूं।
तुमने देखा हुआ है उनके दूसरे बेटे को? जब मैं ग्यारह साल की थी, तब आखिरी बार उसे अपने सामने देखा था। पता नहीं वो अब कहाँ होगा। बाज़ लोग कहते हैं कि वो इस्तांबुल में ही है, मगर होटल ग्रैंड में अमूमी तासुर यही है कि वो यूनान चला गया और वहाँ पे होटल ग्रैंड की चेन में काम कर रहा है। मगर यकीन मानो, यूनान में हमारे होटल की कोई शाख नहीं है। वो अब रो नहीं रही थी, मगर उसकी आवाज़ आंसुओं से बोझल थी। आयशे, तुम और बहारे अब्दुल रहमान की इतनी तारीफ़ें करते हो। मैंने तुमसे कभी ये नहीं कहा, मगर आज मुझे ये कहने दो कि वो इस्तांबुल में खासा बदनाम है। लोग उसे अच्छा आदमी नहीं समझते। मेरा दिल इन बातों को नहीं मानता। लोग मुझे भी आकर ये बातें कह देते हैं, मगर मैं नहीं जानती हूँ कि वो बहुत अच्छा है। मैं सच कह रही हूँ, वो वाकई बहुत अच्छा है। बस उसने हमारे साथ अच्छा नहीं किया, उसने हमारे साथ बहुत गलत किया है। वो आयशे की बात नहीं सुन रही थी। उसका दिमाग उसी एक नुक्ते पर मरकूज़ हो गया था। अब्दुल रहमान पाशा का एक गुमशुदा भाई, कोई भी शख्स यूँ ही इतना बड़ा बिज़नेस छोड़कर नहीं जाता। कोई तो बात थी। बिलाखिर उसे अब्दुल रहमान की एक कमज़ोरी मिल गई थी। अब आएगा ऊँट पहाड़ के नीचे। हया, हया। सुबह वो आयशे के ज़ोर ज़ोर से चिल्लाने पर हड़बड़ा कर उठी थी। क्या हुआ? उसने परेशानी से आयशे को देखा, जिसके चेहरे पे हवाइयाँ उड़ रही थी। बहारे घर पर नहीं है, वो कहीं भी नहीं है। सारी मेरी गलती है, मैंने कल उसे डांटा था। आयशे बस रो देने को थी। वो एक झटके से बिस्तर से निकली थी। बाहर खड़े गार्ड्स ने बताया कि उसने बहारे को बाहर जाते नहीं देखा। वो पिछले दरवाजे से निकली होगी। इस घर में एक पिछला दरवाज़ा भी है, अब्दुल रहमान की अनायत। वो हर शय में बैक डोर रखता है। आयशे तलखी से बुड़बुड़ाती उसके साथ बाहर निकली। आयशे, मुझे पता है वो किधर होगी। उसे यकीन था कि वो समंदर पर गई होगी। जब वो इस वीरान समंदर पर पहुँची तो वो इन्हें दूर से ही नज़र आ गई। वो वहीं उस वो वहीं इस फिर पे बैठी थी जहाँ वो तीनों कल चटाई जाले बैठी थी। उसके घुंघरियाले बाल हवा से उड़ रहे थे और वो खाली खाली निगाहों से समंदर को देख रही थी। उसके एक हाथ में सीप और दूसरे में छुरा था। बहारे! आयशे बमुश्किल अपने आँसू रोकती भागती हुई बहारे के गले लग गई। तुम ऐसे क्यों आ गई? मैं इतनी परेशान हो गई थी। बहारे ने वीरान से निगाहें उठाकर उसे देखा, फिर हाथ में पकड़ी सीप आयशे के सामने की। आयशे, मेरा सीप फिर खाली निकला। उसने बहुत दुख से सीप खोल कर दिखाई। तुम मेरे सारे मोती ले लेना, मैं इन्हें अब बाजार में नहीं बेचूँगी। तुम हया के तीनों मोती भी ले लेना जो उसके कज़न ने दे दिए थे। मगर अब तुम रोगी नहीं। नहीं आयशे। बहारे ने नफ़ी में सर हिलाया। मेरा मोती खो गया है, वो अब कभी भी वापस नहीं आएगा। हया बहारे के सामने दो जानू होकर बैठी।
और उसके गीले हाथ थाम कर उसकी आंखों में देखकर कहने लगी, चीज़ें वक्ती होती हैं, टूट जाती हैं, बिखर जाती हैं, रवैये दायमी होते हैं, सदियों के लिए अपना असर छोड़ जाते हैं। इंसान को कोई चीज़ नहीं हरा सकती जब तक कि वो खुद हार ना मान ले। और आज तुमने एक खोए हुए मोती से हार मान ली। बहारे ने धीरे से नफ़ी में सर हिलाया। वो जैसे कुछ कह नहीं पा रही थी। अपने दुख में दूसरों का दिल नहीं दुखाते। बहारे, मैं तुम्हें बिल्कुल वैसा ही नेकलेस ला दूंगी, प्रॉमिस। और फिर शाम में इस वादे को पूरा करने के लिए उसने आयशे से कहा कि जब अब्दुल रहमान का फ़ोन आए वो उसे बताए। सो जब उसका फ़ोन आया तो आयशे ने कार्डलेस इसे थमा दिया और ख़ुद दूसरे कमरे में चली गई। अस्सलाम वालेकुम। वो बहुत धीमी आवाज़ में बोली थी।
वालेकुम अस्सलाम, खैरियत?
वो जैसे बहुत हैरान हुआ था। जी, वो मुझे कुछ काम था। उसे याद था कि आखिरी दफ़ा उसने जब अब्दुल रहमान को काम कहा था तो उसका नतीजा बहुत भयानक निकला था, मगर अब वो इसे एक और मौका दे रही थी।
कहिए, आपको हमसे बात करने का ख्याल सिर्फ इस काम के वक्त ही आता है, मगर कैसे?
दिल तो इसका चाहा कि वो फ़ोन दीवार पर दे मारे, मगर बर्दाश्त कर गई और सारी बात कह सुनाई। आखिर में बोली, आप मुझे इस शॉप का नाम बता सकते हैं जहां से आपने वो नेकलेस लिया था?
वो मेरा गिफ्ट था, सो मुझे ही दोबारा लेना चाहिए। लेकिन चूंकि मैं अभी मुल्क से बाहर हूँ तो मेरा बंदा इस शॉप के वाउचर्स आपको दे जाएगा। आप जवाहर के इस शॉप से वो नेकलेस ख़रीद कर बहारे को दे दीजिए। अस्सलाम वालेकुम।
बेलचक और खुश्क अंदाज में कहकर उसने फ़ोन रख दिया था। हया ने एक मुतनफ़्फ़र निगाह कार्डलेस पर डाली और तहैया कर लिया कि आइंदा वो कभी इस शख्स से बात करने की ज़हमत नहीं करेगी। उसका ख्याल बहुत जल्द गलत साबित होने वाला था। होटल ग्रैंड का मुलाज़िम अगली सुबह वाउचर लेकर आ गया, मगर तब जब वो तीनों इस्तांबुल जाने की तैयारी कर रही थी। आयशे को बैंक में कोई काम था, सो वो और बहारे उसके हमरा चल रही थी। हया ने वाउचर्स लेकर कमरे में रखे, मगर फेरी के लिए रवाना होते वक्त वो इन्हें उठाना भूल गई। सो इस्तांबुल आकर वो जवाहर नहीं गई। नेकलेस फिर कभी ख़रीद लेगी, क्योंकि इस पर पुराना तो बहारे का मोती ही था, जो जाने कब निकले। मगर सबानजी के ड्रोम में जाकर वो अपना पज़ल बॉक्स ज़रूर उठा लाई थी। वो सुबह की क्लासेस का टाइम था और ड्रोम खाली पड़ा था, सो ना वो किसी से खुद मिली और ना किसी से सामना हुआ। पज़ल बॉक्स और चंद ज़रूरी चीज़ें लेकर जब वो बाहर आई तो आयशे के कामों में इतना वक्त ही नहीं मिला कि इस्तकलाल स्ट्रीट जा सकती। वो दोपहर तक ही वापस आ गई। अपना पज़ल बॉक्स उसने एहतियात से अलमारी में कपड़ों के नीचे रखा। अब उसने जल्द अज जल्द इसे खोलना था। रात को वो आयशे और बहारे के सोने के बाद पज़ल बॉक्स निकाल कर दबे कदमों में चलती बाहर आई। उसका रुख किचन की तरफ था।
काउंटर से टेक लगा कर खड़े उसने कोड बार की स्लाइड ज़रा ऊपर नीचे करना शुरू की। पहले उसने ई आयशे लिखा, मगर बॉक्स जामिद रहा। उसे यही तवक्को थी। यकीनन बॉक्स लेते ही ख़रीदार ने पासवर्ड बदल दिया होगा। फिर उसने यंगीन लिखा, जो आग को तुर्की में कहते हैं। बॉक्स ज्यों का त्यों रहा। उसे यही उम्मीद थी। अब इसे वो करना था जिसकी तरफ हरक्लीतस का कौल इशारा कर रहा था। आग, असली वाली आग। उसने माचिस उठाई और तीली सुलगा कर बॉक्स के करीब लाई, मगर आँच लकड़ी को स्याह करने लगी और शोला तीली को खाकर उसकी उंगली तक पहुँचने लगा तो उसने झुंझला कर तीली फेंकी। चंद लम्हे वो कुछ सोचती रही, फिर बॉक्स लेकर बाहर आई। लिविंग रूम का आतिशदान सर्द पड़ा था। उसने नॉब फेर कर आग लगाई तो मसनूई लकड़ियों वाला हीटर जल गया। वो बॉक्स को दोनों हाथों में पकड़े इस जगह के करीब लाई जहाँ सिर्फ दहकते अंगारे शोले थे। दहकते अंगारे थे, शोले ना थे। हीटर की तपिश में उसकी उंगलियों को छूने लगी। वो जब्त करके बॉक्स पकड़े बैठी रही। बार बार निगाहों के सामने वो तकलीफ, वो रात उभरती। अलाव खोलता माया दहकती सलाखें। उसने सर झटक कर तवज्जो बॉक्स की तरफ मरकूज़ की। उसने इसे ज़रा तिरछा पकड़ा रखा था, यूं कि उसकी दो इतराफ़ अंगारों के सामने थी। जो तरफ ज़्यादा ज़रा ज़्यादा सामने थी, उस पर हरूफ उभरना शुरू हो गए थे। हरूफ, बल्कि अल्फाज, फ़िक्रे। आज की किस्त डिलीट होने की वजह से सोचा कि कॉपी कर लूँ किसी ग्रुप से, लेकिन ये क्या? पहले सफ़े से तो कुछ लफ्ज़ और लाइंस ही गायब थी जो मैंने ऐड कर ली। इससे अगले ढाई सफ़े सिरे से ही गायब। अगर किसी मेंबर को मेरी बात से इख्तलाफ हो तो वो ख़ुद चेक कर सकता है। लेट पोस्ट के लिए एक बार फिर माज़रत। उसने हैरत से बॉक्स की इस साइड को देखा जिसका रंग तपश के साथ स्याह हो रहा था और ऊपर सुनहरी से अल्फाज उभर रहे थे। वो शायद लाशऊरी तौर पर छः हरफी लफ्ज़ की तवक्को कर रही थी, मगर यहाँ तो हया ने बॉक्स आग से हटा कर देखा। इस पे लिखे वो फ़िक्रे वाज़े थे। वो कोई नज़मिया शेर था। Marked on Homer doubts, a stick with twin sprouts. Homer के शुबहात पे निशान ज़दा एक छड़ी जिसकी दो नोकें होती हैं। वो अभी इन अल्फाज पे ठीक से उलझ भी ना सकी कि उसकी निगाह इस स्याह होती तरफ से मुत्तसिल जगह पर पड़ी जो ज़रा सी तपश इस जगह को मिली थी। उसने वहाँ चंद अधूरे हरूफ ज़ाहिर किए थे। हया ने वो तरफ आग के सामने की। अधूरे अल्फाज मुकम्मल होकर एक शेर में ढल गए। Round the emerald crucified and the freedom petrified. मसलूब ज़दा ज़मुर्द और ठहरी हुई आज़ादी के गिर्द। किसी एहसास के तहत उसने तीसरी मुत्तसिल दीवार को आँच दिखाई। बॉक्स की तीसरी तरफ भी किसी जादुई असर की तरह स्याह पड़ने लगी और ऊपर जैसे कोई अनदेखा कलम सुनहरी रोशनाई से लिखने लगा।
Snapped there a bloody pine, split there some tears divine. उधर खून में डूबा सनोबर चटकता था और आफाकी आँसू बिखरते थे। अब कोट बार से मुत्तसिल दो दीवारें और तीसरी जो कोट बार के बिल्कुल मुतवाज़ी थी, हरूफ से भरी जा चुकी थी। बाकी ऊपर ढक्कन की सतह, जहाँ हरक्लीतस का कोल लिखा था, रह गई थी। या फिर निचली तरफ़, उसने दोनों को आँच दिखाई, मगर कुछ ना हुआ। अब सिर्फ़ कोट बार वाली तरफ़ बची थी। हया ने एहतियात से उसको अंगारों के करीब किया। जैसे जैसे तपश लकड़ी को छूती गई, कोट बार के छः छः खट्टों के ऊपर शेर उभरता गया। A love lost in symbolic smell, under which the lines dwell. अलामती खुशबू में एक प्यार खो गया, जिसके नीचे लकीरें रहती हैं। पज़ल बॉक्स का आखिरी शेर। आठ मिसरों की नज़म पूरी हो गई थी।
अब ये नज़म किस तरफ़ इशारा कर रही थी, ये इसको अभी सोचना था। पहली बार उसे बुरी तरह से मोतसम की कमी महसूस हुई थी। बाहर फूल चुनने के लिए गई थी और अब नीचे दरख्तों में इधर उधर भागी फिर रही थी। नेकलेस का गम अब तक उसे भूल भाल चुका था। वो आयशे के साथ एक दरख्त तले चटाई पर बैठी उसकी हदायत के मुताबिक हाथ में पकड़े लकड़ी के टुकड़े को तराश रही थी। दोपहर की नरम सी धूप सनोबर के दरख्तों से छीन छीन कर उन पर गिर रही थी। एक पजल बॉक्स बनाने के लिए पाँच से सात लकड़ी के छोटे बड़े टुकड़े दरकार होते थे। खासा मेहनत तलब काम था। आयशा ने अनातोलिया के एक गाँव में किसी मुअम्मर चीनी कारीगर से ये फ़न सीखा था।
तुम्हें वाउचर्स मंगवाने की ज़रूरत नहीं थी। अब्दुल रहमान की तो कीमती तोहफे देने की आदत है। यूँ ही बहारे की यादें बिगड़ती जाएँगी।